बच्चों के टिफ़िन में कुछ हल्का फुल्का नाश्ता देना हो या शाम को उनकी छोटी भूख के लिए कुछ नमकीन बनाना हो, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पिनव्हील नमकीन की रेसिपी, जिसे आप गेस्ट को भी दे सकते हैं, मेहमान भी खाने के बाद तारीफ़ करेंगे और इसे हम हेल्दी तरीके से बनाएँगे, यानी गेहूँ के आटे से बनाएँगे, मैदा का इस्तेमाल ज़ीरो करेंगे। और आप इसे फ्राई की जगह बेक भी कर सकते हैं इसे और भी हेल्दी बनाने के लिए।
तो चलिए आज की झटपट और आसान रेसिपी शुरू करते हैं।
पिनव्हील mathri या नमकीन बनाने के लिए दो कप हम गेहूँ का आटा ले लेंगे। आप चाहिए तो आटा मैदा मिला के इस्तेमाल करें या फिर सिर्फ मैदा भी यूज़ कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच हम इसमें अजवाइन डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच हम इसमें कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे। काली मिर्च से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। एक छोटी चम्मच हम इसमें कसूरी मेथी डाल देंगे। कसूरी मेथी इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर लेके आता है। स्वाद के अनुसार या फिर एक छोटी चम्मच नमक डाल दें और इसे मिला दें। अगर आपको कसूरी मेथी नहीं पसंद है तो आप उसे हटा भी सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसमें डाल देंगे घी। घी की जगह आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी से जो आप नमकीन बनाएंगे ना वो ज़्यादा खस्ता यानी क्रिस्पी बनते हैं। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि जब भी आप मोइन डालें तो उसमें घी का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे दो बड़े चम्मच आप पिघला हुआ घी या फिर जमा हुआ एक चम्मच घी डाल दें। मिला दें इसे अच्छे से। जैसा कि मैंने बताया कि घी की जगह आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी से एक अच्छा टेस्ट आता है, थोड़ा खस्ता ज़्यादा होता है, इसलिए मैं सजेस्ट करूँगी कि आप घी का इस्तेमाल करें। अब हम क्या करेंगे, इसमें पानी डालेंगे और इसे ऐसे गूंद लेंगे। पानी जो है गर्म ठंडा नहीं इस्तेमाल करना है, रूम टेम्परेचर पे जो नॉर्मल पानी यूज़ करते हैं ना वही इस्तेमाल करना है। पानी डाल के हमें इसे कड़ा गूंदना है, तो पानी आपको थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है, एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है। और यहाँ पे ये देखिए, ये जो डो है थोड़ा सा हमने टाइट रखा है, तो अब हम इसे ढक देंगे और पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट बाद हम क्या करेंगे कि इस डो को वापस एक बार गूंद लेंगे। तो जब आप इसे ढक के रखते हैं ना तो ये जो पानी को एब्जॉर्ब करके अच्छे से आटा जो है वो फूल जाता है। तो यहाँ पे हमने इसे वापस गूंद लिया है, ये देखिए। अब हम इसकी लोई बना लेंगे और इसके बाद रोल कर लेंगे। तो मीडियम या बड़ी साइज़ की आप ऐसे चार पांच लोई बना लें और उसके बाद इसे रोल करें। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ कि इसे कैसे बनाना है। तो इसे रोल करते वक्त आप या तो घी या तेल का इस्तेमाल करें या फिर सूखा आटा या मैदा भी स्प्रिंकल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये सूखा आटा लगाया है और इसके बाद इसे पतला रोल करें। जितना पतला रोल करेंगे आपकी नमकीन जो है वो उतनी ही अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे इसके अंदर घी है तो इसकी वजह से ये अच्छे से ऐसे स्प्रेड हो जाता है। तो ये देखिए, मैंने इसे रोल कर लिया है। इसे आप कैसे भी रोल करें, बस पतला रोल करना है, शेप देने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे जब इसे पतला आप रोल कर लेंगे तब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर लगा देंगे तेल। यहाँ पे हमें पराठे की लेयर अलग चाहिए तो यहाँ पे आप तेल का इस्तेमाल करें। तो तेल को अच्छे से चारों तरफ ऐसे स्प्रेड कर दें और उसके बाद हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर थोड़े से मसाले डालेंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मसाले स्किप करें। तो पहले मैंने थोड़ा सा सूखा आटा डाला और इसके बाद यहाँ पे ये chat masala पाउडर डाल देंगे।
और इसके बाद थोड़ा सा लाल मिर्च। तो यहाँ पे ना मसाले ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो धनिया जीरा भी डाल सकते हैं, अगर आपको मसाला मठरी बनाना है तो, नहीं तो सिंपल बस आप इसमें Chat masala और लाल मिर्च पाउडर डालें। ये देखिए, तो यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसे रोल करेंगे। तो रोल करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि आपको इसे ऐसे एकदम एक ही डायरेक्शन में रोल करना है। इसे हमें लच्छा पराठा की तरह नहीं रोल करना है, बस एक ही डायरेक्शन में ऐसे रोल करें। ये देखिए, जैसे स्ट्रॉ वगैरह बनाते हैं ना, पेपर स्ट्रॉ, वैसे ही हम इसे ऐसे फोल्ड कर लेंगे। एंड तक लेके जाएं और उसके बाद इसे ऐसे थोड़ा सा प्रेस करके रोल करें। ये देखिए, ताकि अच्छे से सेट हो जाए। अब हम नाइफ से दोनों एंड्स को कट कर लेंगे और इसके बाद इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे ऐसे। ये देखिए, तो भाकरवड़ी बनती है ना, भाकरवड़ी भी ऐसी ही बनती है। यहाँ पे क्या करना है कि बस इसमें पराठे में भाकरवड़ी का मसाला लगाया जाता है और उसके बाद इसे रोल करके फ्राई कर लिया जाता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे ना कि ये सारे ऐसे कट कर लेंगे और इसके बाद हमें इसे चपटा करके रोल करना है। तो हमें पिनव्हील mathri बनानी है तो उसके अंदर ना जलेबी वाली लेयर आनी चाहिए। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि इसे ऐसे प्रेस करना पड़ेगा। ये देखिए, ऐसे डिज़ाइन जो है वो बीच में आए, इस बात का ध्यान रखिए ऐसे प्रेस करते वक्त। और इस mathri को बनाते वक्त आपको एक बात का ध्यान और रखना है कि जब आप ऐसे रोटी जैसा रोल करें ना तो इसके ऊपर तेल की लेयरिंग अच्छे से करें। तेल जितना अच्छा लगा रहेगा उतनी ही इसकी लेयर फ्राई करते वक्त निकलेगी। तब हम क्या करते हैं, इसे ऐसे रोल कर लेते हैं। ये देखिए, पतला रोल करें। mathri जितना पतला रोल करेंगे उतना ही खस्ता बनता है। ये देखिए ऐसे। तो सेम तरीके से हम सारे mathri को रोल कर लेंगे। तो यहाँ पे ये मैंने रोल कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। तब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। ये देखिए कितना पतला मैंने बेला है इसे। तो इसे फ्राई करने के लिए मैंने तेल गरम करके रखा था पहले से। गैस का फ्लेम लो मीडियम रखना है। mathri डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसे ऐसे पलट देंगे और दोनों साइड से क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। इसे आप हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करें या फिर ज़्यादा लो फ्लेम पे नहीं फ्राई करें, लो मीडियम फ्लेम रखें, उससे ये mathri जो है वो क्रिस्पी बनते हैं। तो यहाँ पे इसे ऐसे पलट दें। और यहाँ पे ना हमने इसमें थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डाला है जिसकी वजह से तेल का जो कलर है वो थोड़ा चेंज हो जाएगा, लेकिन उससे क्या फ़र्क पड़ता है, खाने में तो अच्छा लगेगा ना, है ना। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो जैसा कि मैंने बताया कि मिर्ची पाउडर नहीं डालें, बस अजवाइन डालें, कसूरी मेथी डालें और नमक डालें। तो यहाँ पे इसे पलट पलट के हम दोनों साइड से फ्राई कर लेंगे। मैं यहाँ पे ग्राउंडनट ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पे हमारा एक बैच जो है वो फ्राई हो चुका है, इसे हम निकाल लेते हैं। ध्यान रहे mathri जैसे ही ठंडी होगी तभी ये क्रिस्पी होगी, गर्म में आप इसे नहीं खाएं। तो आप इसे अच्छे से ठंडा हो जाने दें। और ये देखिए, बच्चों को ये बहुत ही पसंद आता है, बहुत ही ज़्यादा दिखने में भी अच्छा लगता है और क्या कहते हैं खाने में इसमें ज़्यादा क्रंचीनेस रहता है क्योंकि लेयर रहती है ना उसकी वजह से। तो यहाँ पे सारे mathri मैंने रोल कर लिए हैं, ये देखिए ऐसे। और पहले से आप इसे रोल कर लें और इसके बाद तेल में ऐसे बारी बारी से फ्राई कर लें। गैस का फ्लेम आपको लो मीडियम रखना है और इसे लगातार दोनों साइड से पलटते रहना है, तभी अच्छे से क्रिस्पी बनेंगे। ये देखिए, पूरी जैसा आप इसे फुलाने की कोशिश नहीं करें, बस इसे ऐसे पलट पलट के और दोनों साइड से जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाए तब तक आप इसे फ्राई करें।
जब भी आप नमकीन, नमक पारे ये सब बनाएं ना तो गैस का फ्लेम आपको लो रखना है। हाई फ्लेम पे अगर आप उसे डालेंगे तो वो तुरंत फूल जाएगा और बाद में सॉफ्ट हो जाएगा। तो टेम्परेचर आपको ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम लो रखना है और धीमी आंच में थोड़ा सा पेशेंस रख के आप इसे पलट पलट के ऐसे फ्राई करें, तभी ये क्रिस्पी रहते हैं और ज़्यादा दिन तक सही रहते हैं। तो यहाँ पे हमने सारे पिनव्हील mathri को फ्राई कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए, तो थोड़ा सा जगह बना के ये सारा भी निकाल लेती हूँ। और जब आप इसे फ्राई करें ना तो इसे ऐसे जालीदार बर्तन पे रखें, उससे क्या होता है स्टीम दोनों तरफ से पास होता है और ये ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। अगर आप इसे न्यूज़पेपर या किसी किचन पेपर टॉवल पे रख देंगे तो उसमें तेल एब्जॉर्ब करके वापस इसको थोड़ा सा सॉफ्ट कर देता है। तो हमेशा जब भी ये mathri वठरी फ्राई करें तो आप उसे जालीदार बर्तन में रखें। तो ये हमारी पिनव्हील mathri जो है वो बन के तैयार है। ये देखिए दिखने में कितना अमेजिंग लग रहा है ना। तो जब आप बच्चों को देंगे ना तो उन्हें बहुत पसंद आएगा, मेहमान भी खाएंगे तो उन्हें बहुत पसंद आएगा। और आप इसे स्टोर करके कम से कम दो हफ्ते तक रख सकते हैं। बच्चों को ये टिफ़िन में दे सकते हैं, आप इसे ट्रैवल में ले जा सकते हैं। तो है ना मज़ेदार रेसिपी। तो मसालेदार mathri की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, ये mathri आपको बहुत पसंद आएगा। और आप इसे एयर टाइट जार में रख के और दो हफ्ते तक आराम से खाएँ। बच्चे जब स्कूल कॉलेज जाते हैं ना तो उन्हें ड्राई स्नैक चाहिए होता है, तो आप इसे हेल्दी तरीके से बना के दे सकते हैं। और इसमें हमने गेहूं का इस्तेमाल किया है जिसकी वजह से ये हेल्दी में भी काउंट होगा। अब आप बोलेंगे तेल यूज़ किया है, फ्राई किया है तो हेल्दी कैसे होगा, तो आप इसे बेक भी कर सकते हैं, है ना। तो ये हमारा मसालेदार mathri बन के तैयार है। ये आप देख सकते हैं कितना अमेजिंग लग रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कि ये कितना क्रिस्पी है। ये देखिए, है ना। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद पसंद आए तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।